Hey guys, welcome back to the online classes conducted by Sunrise School. Dear students, we are reading third unit, section 2, too much, T W O two M U C H much, too much दो ही ज़्यादा हैं। तो यहाँ पर मिसिज फर्नांडिस जो कि स्कूल की संस्थापक है उसको चीफ गेस्ट के तौर पर बुलाया गया है क्योंकि आज स्कूल का स्थापना दिवस है। वो हॉल में बैठी है, तभी एक छोटी सी लड़की आती है नीली ड्रेस पहने और वाइट रिबन लगाए, और लड़की बड़ी ही सुंदर दिख रही है। वो लड़की उससे आके कहती है, मैम क्या मैं आपकी हेल्प कर सकती हूँ? तो वह लड़की से बात कर रही है, उसको बड़ा अच्छा लगता है। उस लड़की का नाम तारा है। बातों बातों में पता चलता है कि वो उस लड़की का नाम पूछती है तो बताती है तारा। तो वो कहती है कि तारा, तुमने स्कूल ड्रेस क्यों पहन, नहीं पहन रखी आज? क्या तुम welcome song गाओगे आज? क्या तुम घर वाले कपड़ों में हो आज, होम ड्रेस में हो? तो वो कहती है, no ma'am, though I love singing, नहीं मैम, हालांकि मुझे गाना अच्छा लगता है, सिंगिंग अच्छा लगता है, लेकिन my parents are here to see the head head mistress, लेकिन मेरे पेरेंट्स यहाँ हेड मिस्ट्रेस से मिलने आए हैं। To try for my admission to his the school, वे इस स्कूल में मेरे एडमिशन की ट्राई करने आए हैं। We are here on a transfer, हम ट्रांसफ़र होकर इस शहर में आए हैं, ट्रांसफ़र होकर इस शहर में आए हैं। They say I will be lucky if I get in, मेरे पेरेंट्स कहते हैं कि मेरी अच्छी किस्मत होगी अगर मेरा यहाँ एडमिशन हो गया तो। I will be lucky, मेरी ये लक होगा, मेरी अच्छी किस्मत होगी। If I get in, अगर मुझे एडमिशन मिल जाता है तो मेरे लिए लकी होगा। तारा सेड, तारा ने कहा, विद सोलम आइज, गंभीर निगाहों से, उसने गंभीर निगाहों से कहा कि अगर मेरा एडमिशन यहाँ हो गया तो कहते हैं मेरे लिए बड़ा अच्छा होगा। ओ आई सी, अच्छा अच्छा समझी, इसलिए तुम ये कपड़े पहने हुए हो, तुम यहाँ की स्टूडेंट नहीं हो। Said Mrs Fernandes, Mrs Fernandes ने कहा अच्छा अच्छा समझ गई। Then to erase the worried look in the young eyes before her, फिर इरास, इरास मीन दूर करने के लिए, इरेजर होता है ना मिटाना, इरास करने के लिए, दूर करने के लिए, दी वरीड लुक, चिंतित भाव को, चिंता के भाव को, इन दी यंग आईज, उस छोटी बच्ची की आंखों में जो चिंता का भाव आ गया था, उस चिंता के भाव को दूर करने के लिए, बिफोर हर, मतलब मिसिस फर्नांडिस के सामने खड़ी छोटी बच्ची की आंखों में जो चिंता का भाव आ गया था, उस चिंता को दूर करने के लिए, उस चिंता के भाव को दूर करने के लिए, सी स्माइल्ड, मिसिस फर्नांडिस मुस्कुराने लगी लड़की की तरफ देखकर। Well you look so smart in that lovely dress, बोले लड़की से, तुम इस प्यारी ड्रेस में बड़ी सुंदर लग रही हो। You look so smart, तुम इतनी स्मार्ट लग रही हो, इन that lovely dress, इस प्यारी ड्रेस में। They will probably take you in right away, वे तुम्हें अवश्य ही स्कूल में एडमिशन ले लेंगे, स्कूल में तुम्हारा एडमिशन ले लिया जाएगा। They will probably, शायद वे टेक you, तुम्हें लाए हैं यहाँ, तुम्हारे पेरेंट्स शायद तुम्हें लेकर आए हैं, इन राइट वे, सही जगह लेकर आए हैं। Thank you ma'am, धन्यवाद मैम। तारा स्माइल टू, तारा भी मुस्कुराने लगी। I choose it myself, बोली कि ये जो ड्रेस है ना मैंने खुद चूज की थी, मैंने, मेरी पसंद की ड्रेस है ये। Sakhi wanted to get me one in orange actually, actually जो सखी है ना वो चाहती थी कि मैं ऑरेंज वाली पहनूं, लेकिन मैंने ब्लू चूज की है। Sakhi, Mrs Fernandes inquired, required, requeried, requeried होता है पूछताछ करना। मिसिस फर्नांडिस ने पूछा ये सखी कौन है? सखी कौन? My mother, Tara said. Tara ने कहा without any trace of discomfiture, discomfiture, discomfiture होता है मतलब बिना, ए, बिना किसी परेशानी के, डिस्कम्फीचर बिना किसी परेशानी के। तो तारा ने बिना किसी परेशानी के, ट्रेस, ट्रेस में निशान, तारा ने बिना कोई परेशानी के लक्षण दिखाते हुए सैड कहा, my mother, सखी मेरी माँ है। She is my best friend, वो मेरी सबसे अच्छी फ्रेंड है। That is why, इसलिए मैं अपनी माँ को सखी कहती हूँ। How appropriate, कहने लगी कितनी सही बात कही। अप्रोप्रिएट होता है स्वीट, अच्छी, सूटेबल, कितनी सूटेबल बात कही तुमने, ये तो बड़ा ही अच्छा है। Agreed Mrs Fernandes, Mrs Fernandes ने सहमति जताते हुए कहा। वेयर is she now, आपकी सखी कहाँ है अब, आपकी माँ माता जी कहाँ हैं? At the head mistress office, बोली हेड मिस्ट्रेस के ऑफिस में है। To the left of that flower pot, वो जो फूलों का गमला रखा है ना, फ्लावर पॉट, फूलों का गमला, उसके लेफ्ट साइड में हेडमास्टर का कमरा है, वहाँ बैठी हैं। सैड तारा, तारा ने कहा, pointing to the end of the corridor, गलियारे के आखिरी छोर पर की तरफ इशारा करते हुए, पॉइंटिंग इशारा करना, एंड मीन आखिरी छोर, ऑफ the corridor, गलियारे के दूसरे छोर पर हेडमास्टर का ऑफिस था, उसकी तरफ इशारा करते हुए बोली कि वहाँ बैठी है मेरी माँ। They hope to have the meeting before their founders day. तो हेडमिस्ट्रेस ने कहा था कि फाउंडर्स डे से पहले पहले हमारी उनकी मुलाकात हो जानी चाहिए थी। They hope, उनको ये उम्मीद थी, टू have the meeting की मुलाकात हो ही जाएगी, बिफोर their founders day, उनके फाउंडर्स डे से पहले, स्थापना दिवस से पहले पहले मुलाकात हो जाएगी, इसलिए it is for Mrs Fernandes, she concluded helpfully. तो They hope to have the meeting before their Founders Day. Founders Day से पहले पहले उन्होंने मुलाकात का समय दिया था। It is for Mrs Fernandes, और जो ये फाउंडर डे है ना, स्थापना दिवस, ये किसी मिसिज फर्नांडिस के लिए स्थापना दिवस है, उनका स्थापना दिवस है ये। सी कंक्लूडेड, उसने निष्कर्ष निकालते हुए कहा, हेल्पफुली, मिसिज फर्नांडिस की मदद करते हुए। लड़की ने सोचा कि ये जो मैडम है ये नहीं समझ पाएगी कि आज जो फाउंड फाउंडर डे है वो किसकी यादगार में है, किसके लिए मनाया जा रहा है। तो इसने बता ही दिया कि मिसिज फर्नांडिस की याद में फाउंडर डे मनाया जा रहा है। इस लड़की को नहीं पता कि ये सामने बैठी है यही मिसिज फर्नांडिस है। Old Franny's eyes twinkled some more. बूढ़ी फर्नांडिस की जो आंखें थीं वो थोड़ी और चमकने लगी, टिमटिमाने लगी, ट्विंकल। सी रिजोल्व्ड, उसने सोच लिया था, पक्का इरादा कर लिया था, to put in a word, कि वह बात को छुपाए रखेगी कि मैं ही मिसिज फर्नांडिस हूँ जो इस स्कूल की फाउंडर हूँ। इस बात को छुपाए रखेगी। For this little girl in blue, नीले पोशाक पहने इस लड़की से छुपाए रखेगी। क्यों? Would it not be fun, कितना मज़ा आएगा मीटिंग हर, कि जब मैं उसको मिलूँगी, आफ्टर शी फाउंड आउट, और मीटिंग के बाद उसको पता चलेगा कि मैं ही मिसिज फर्नांडिस थी, तो उसको कितना अच्छा लगेगा। तो अभी नहीं बताऊंगी। You better get back to your सखी, अच्छा होगा तुम अपनी मम्मी के पास चली जाओ, अपनी सखी के पास चली जाओ। सखी ये अपनी मम्मी को कहती है क्योंकि उसको फ्रेंड की तरह समझती है। I doubt if she can get you admission, मुझे डाउट है कहीं वो तुम्हारा एडमिशन ना करा दे, विदाउट your being there, तुम्हारी गैर मौजूदगी में, विदाउट बीइंग your there, तुम वहाँ नहीं होगी और पीछे से एडमिशन हो जाएगा। शी आर्ग्ड, उसने सलाह दी, आग्रह किया। Just like the teacher she was, बिल्कुल वैसे ही एक टीचर की तरह, क्योंकि वो पहले टीचर थी, तो एक टीचर की तरह उसने उस लड़की को अर्गड दिया, प्रेरणा दी, प्रेरित किया कि जाइए अपनी मम्मी के पास जाइए। तारा हरीड बैक, तारा जल्दी से वापस चली गई। And Mrs Fernandes moved on, और मिसिज फर्नांडिस भी वहाँ से चल पड़ी, कहीं और घूम रही है वो, नई पुरानी अपनी पुरानी यादें ताज़ा कर रही है। She had just about cross crossed the sweeping staircase, वो अभी अभी सीढ़ियों के सामने से गुजरी थी। स्वीपिंग स्टेयरकेस, स्वीपिंग क्या होता है, साफ सुथरी सीढ़ियों के सामने से निकली थी। लीडिंग टू दी फ्लोर्स, जो सीढ़ियाँ फ्लोर की तरफ जा रही थी, अबाउ ऊपर फ्लोर, ऊपर ऊपर वाले फ्लोर पर जो सीढ़ियाँ जा रही थी वह उन सीढ़ियों के सामने से निकली ही थी। When a girlish voice, girlish एक गर्ल जैसी लड़की, लड़की जैसी आवाज़, गर्लिश वॉइस मीन लड़की जैसी आवाज़ ने कॉल्ड उसको पीछे से पुकारा, Mrs Fernandes.
वो जब सीढ़ियों के पास से आगे से गुजर रही थी तभी पीछे से कोई लड़की ने आवाज़ दी, Mrs Fernandes. She turned to see who it was. वो मुड़ी ये देखने के लिए कि कौन बुला रहा है मुझे। Why it was Tara once again, once more. अरे तारा तो दोबारा आ गई। हेलो अगेन, फिर से hello. Mrs Fernandes answered. Mrs Fernandes ने जवाब दिया, पजल्ड, थोड़ा परेशान होते हुए कि ये दोबारा क्यों आई है। हैड she dropped something, क्या इसका कुछ यहाँ गिर गया है, क्या ये कुछ भूल गई है, यहाँ दोबारा क्या लेने आई है। So now you know my name, इसका मतलब है तुम मेरा नाम भी जानती हो, उसने लड़की से पूछा। ऑफ कोर्स मैम, बिल्कुल मैम, मैं आपका नाम जानती हूँ। Mrs Venkat told me, Mrs Venkat ने मुझे कहा था टू फाइंड you, कि मैं आपको बुला के लाऊं। They are looking for you, वो आपको ढूंढ रहे हैं। फॉर रिफ्रेशमेंट, नाश्ते के लिए। इन दी कैंटीन, कैंटीन में थोड़ा रिफ्रेशमेंट करने के लिए आपको ढूंढ रहे हैं। आगे देखिए, प्रीटी तारा, बड़ी सुंदर Tara. In her lovely blue, वो जो तारा है वो बड़ी प्रीटी लग रही थी अपनी नीली सुंदर ड्रेस में। कोट ऑफ, उसने उसको पकड़ा। And shook a left hand with Mrs Fernandes, और मिसिज फर्नांडिस से बाइना हाथ मिलाया। Am I to meet them there, क्या मुझे उनसे वहाँ मिलना है? यस मैम, हाँ मैम, वहीं आपको मिलना है, वहीं चलना है, कैंटीन में चलना है, आपके लिए रिफ्रेशमेंट किया है उन्होंने प्रबंध। Should I tell Mrs Venkat to come here for you, क्या मैं मिसिज वेंकट को जाकर बता दूं कि आप यहाँ हो? The child asked, child ने पूछा, बच्चे ने पूछा कि क्या मैं मिसिज वेंकट को ये बता दूं कि आप यहाँ पर हो? No no, I can find my way, नहीं नहीं, मैं खुद चली जाऊंगी। You better get back now, अच्छा होगा तुम भी वापस चले जाओ। The old lady said sternly, उस बूढ़ी औरत ने कठोरता के साथ कहा, स्टर्नली मीन कठोरता से। वंडरिंग, वो हैरान थी, सोच रही थी, चिंतित थी, why a new child had been sent on an errand, कि क्यों किसी नए बच्चे को, इसका तो अभी एडमिशन नहीं हुआ है, इस बच्चे को क्यों भेजा है उन्होंने। On an errand, errand mean क्या होता है, किसी को बुलाने के लिए जाना, किसी को बुलावा भेजने के लिए इस लड़की को क्यों भेजा, इसका तो एडमिशन भी नहीं हुआ है। She headed for the canteen, Mrs Fernandes canteen की तरफ बढ़ गई। And caught a glimpse of Tara, और उसकी नज़र एक एक थोड़ी सी झलक तारा पर फिर पड़ी। सैंडविचड, वो बैठी हुई थी, बिटवीन बीच में, हर पेरेंट्स अपने माता पिता के बीच में बैठी थी। Outside the headmistress office, headmistress के ऑफिस के बाहर बैठी थी। It finally struck her, The little detail that had been bothering her even since she had received the message from Mrs Venkat. Venkat. It finally struck her, उसको आखिरकार ये समझ में आया, उसको लगा, आखिर में उसने ये सूझा, उसने सोचा, the little detail that had been bothering her, कि वो छोटी सी डिटेल जो उसको परेशान किए जा रही है, एवर सिंस, कब से परेशान कर रही है, जब से she had received the message, जब से उसको मैसेज मिला था फ्रॉम मिसिज वेंकट, मिसिज वेंकट का मैसेज मिला तब से मिसिज फर्नांडिस को एक परेशानी परेशान किए जा रही है, एक छोटी सी परेशानी है जो उसको बोदर कर रही है। Why had the ribbon on Tara hair changed, क्या परेशानी कि तारा का रिबन क्यों बदल गया, टू ए मैच्ड ब्लू, उसने अब नीली ड्रेस पर नीला रिबन लगा लिया, फ्रॉम the earlier white, पहले सफ़ेद रिबन था नीली ड्रेस पर, तो उसने नीली ड्रेस पर सफ़ेद रिबन की बजाय मैच करने वाला रिबन क्यों पहन लिया, इस बात से वो थोड़ी सी परेशान हो रही थी। Old Fernie had an awesome reputation, old Fernandes की एक बहुत ही अवसम मीन होता है शानदार, रेपुटेशन मीन ख्याति थी, प्रसिद्धि थी। फॉर ए शार्प माइंड, तेज दिमाग वाली महिला, महिला के रूप में, उसका दिमाग बड़ा शार्प है, सभी लोग ये समझते थे कि हमारी जो, अ, फाउंडर है स्कूल की ओल्ड फर्नांडिस, उसका दिमाग बड़ा शार्प है, तो उसका दिमाग इतना तेज़ था कि सभी लोग उसकी तारीफ़ करते थे। लेकिन अब ये सोच में पड़ जाती है कि क्या हो गया है मुझे, मैं गलत, मैं कंफ्यूज क्यों हो गई हूँ, पहले ये लड़की सफ़ेद रिबन पहने हुए थी, अभी अभी दो मिनट बाद ये नीला पहन के आ गई। She was just mulling over, वो जिस समय विचार मगन थी, मुलिंग ओवर, इस बात के बारे में विचार कर रही थी। अदर डाउट्स, दूसरे जो संदेह, दूसरा जो संदेह था, एक संदेह तो ये था कि उसने अपनी ड्रेस पर पहले वाइट रिबन और अब ब्लू रिबन क्यों लगा लिया था। दूसरा संदेह था कोई, उस पर भी विचार कर रही थी। When Mrs Venkat accosted, accosted her, जब मिसिज वेंकट ने, अकस्ट का मतलब क्या होता है बेटे, अकस्ट का मतलब होता है टोकना या बोलना। In a breathless fashion, Mrs, Fernandes ने ब्रेथलेस फैशन, ब्रेथलेस फैशन का मतलब क्या हुआ, मतलब एक बेदम, ब्रेथलेस होता है बेदम, फैशन मीन अंदाज में, उसने बेदम अंदाज में पूछ ही लिया, ओ there you are, thank goodness, अच्छा तुम फिर आ गई, thank goodness, अच्छा अच्छा। तो अभी देखिए मिसिज फर्नांडिस उस लड़की के बारे में विचारों में डूबी हुई थी। पहले तो उसको कन्फ्यूजन ये था कि इस लड़की का रिबन क्यों बदल गया, और भी कुछ से चीज़ों के बारे में वो विचार कर रही थी। तभी मिसिज वेंक, वेंक, मिसिज वेंकट ने उसको एक रूखे अंदाज में कह लीजिए, या फिर हम कहेंगे ब्रीथलेस फैशन का मतलब है कि बेदम अंदाज में मिसिज वेंकट ने उनको एकास्टिड, एकोस्टेड होता है टोकना है बोलना, तो बेदम अंदाज में मिसिज वेंकटेश उससे बोली, ओ देयर यू आर, अरे आप तो यहाँ हैं, thank goodness. Thank goodness का मतलब क्या हुआ बेटे? अ, भगवान का शुक्र है, thank goodness भगवान का शुक्र है। We have arranged the snacks in, हमने आपके लिए अंदर नाश्ते का प्रबंध कर रखा है। In the canteen I know, said Mrs Fernandes. Mrs Fernandes ने कहा मैं जानती हूँ कि आपने कैंटीन में मेरे लिए प्रबंध कर रखा है। ओ so you got the message, अच्छा तो आपको मैसेज मिल ही गया। I told Antara to rush before her rehearsal, मैंने अंतरा को कहा था जब वो अपने रिहर्सल से पहले, अ, जा रही थी रिहर्सल के लिए। रिहर्सल क्या होता है? पूर्व अभ्यास, रिहर्सल। वह अपने रिहर्सल के लिए जा रही थी तो मैंने कहा कि पहले जा कर के मैडम को बुला के लाओ। Mrs Venkat explained, Mrs Venkat ने समझाते हुए कहा, विस्तार से बताया। Taking the old lady's elbow, बूढ़ी औरत की एल्बो हाथ को पकड़ा, एज she directed हर, और उसको direction the to the get together. Get together का क्या होता है? मतलब बैठक होती है, गेट टुगेदर एक बैठक पार्टी होती है जिसमें बैठ के बातचीत की जाती है। तो उस, अ, बैठक में ले जाने के लिए उसका हाथ पकड़ा और उसको डायरेक्शन दिया कि इधर चलना है। आ so Tara was really Antara, अच्छा इसका मतलब तारा का असली नाम अंतारा है। बट what rehearsal, लेकिन वो क्या रिहर्सल कर रही थी। There was no time for introspection, अब तो समय ही नहीं बचा है इंट्रोस्पेक्शन के लिए। अब इंट्रोस्पेक्शन क्या होता है? आत्मनिरीक्षण, आत्म मंथन। अब अपना निरीक्षण मतलब रिहर्सल में ये देखना होता है कि भाई हमारी तैयारी कैसी है, कोई कमी तो नहीं रह गई। तो आत्म निरीक्षण करने का अब तो समय ही नहीं बचा है, अभी तो फंक्शन शुरू होने वाला है। In the midst of hot samosas, गरम गरम समोसा, स्वीट काजू रोल्स और का, मीठे काजू के रोल, और एंड चिल्डेड सॉफ्ट ड्रिंक्स और ठंडी ठंडी soft drinks, and of course और साथ में ओल्ड एंड न्यू गॉसिप, साथ में नए और पुराने लोगों के साथ गॉसिप होता है, अ, बातचीत करना, गॉसिप, गॉसिप का मतलब है बातचीत करना, नए और पुराने लोगों के साथ बतलाना, ये सारी चीज़ें। Then off they went to the auditorium, इसके बाद वे ऑडिटोरियम में चले गए। इसके बाद ये लोग ऑडिटोरियम, ऑडिटोरियम क्या होता है? सभागार। Then of, फिर वो चले गए, ऑफ मीन चले जाना।
Off they went, फिर वे ऑडिटोरियम में सभागार में चले गए। Old Fernie with some of the teachers, old Fernie, अ, कुछ टीचरों के साथ फिर वे सभागार के लिए चल पड़े, ऑडिटोरियम के लिए चल पड़े। एन रूट, रास्ते में, एन रूट होता है रास्ते में, जब वो ऑडिटोरियम जा रहे थे तो रास्ते में they caught up with the little girl in blue, उनकी नज़र फिर से उस नीले ड्रेस वाली लड़की पर पड़ी। अंतरा, तारा, इट डिडंट मैटर, उसका नाम अंतरा है या तारा है, इट डिडंट मैटर, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। For she was singing like a nightingale, क्योंकि वो लड़की एक नाइटिंगेल की तरह गा रही थी, एक कोयल की तरह गा रही थी। एंड डिस्ट्रैक्टिंग सो, डिस्ट्रैक्टिंगली सो, और सबका ध्यान आकर्षित कर रही थी। तो उस पर नज़र पड़ी, रिहर्सल कर रही थी वो लड़की, तो एक, अ, बिल्कुल कोयल की तरह सुरीली आवाज़ में गा रही थी और सबका ध्यान आकर्षित कर रही थी। Beautiful exclaimed Mrs Fernandes, Mrs Fernandes ने कहा बड़ा ही सुंदर है। द चाइल्ड स्टॉप सिंगिंग, तो वहाँ पर वो गए ऑडिटोरियम में जहाँ पर वो प्रैक्टिस कर रहे थे, तो, अ, मिसेस फर्नांडिस ने कहा शाबाश, बहुत ही सुंदर गा रहे हो। दी चाइल्ड स्टॉप सिंगिंग, लड़की ने गाना बंद कर दिया। एंड वॉकिंग राइट अवे, और एक तरफ चल पड़ी। She blushed a nice pink, वह नीली ड्रेस में बड़ी शर्मा रही थी। I can see you enjoy singing, I can see you enjoy singing, मैं देख सकती हूँ कि तुम गाने का बड़ा इंजॉय करती हो, तुम्हें गाना अच्छा लगता है। And dressing up in blue frock, और नीली ड्रेस पहननी भी तुम्हें अच्छी लगती है। So tell me what else do you like, मुझे बताइए कि तुम्हें और क्या अच्छा लगता है। Asked Mrs Fernandes, Mrs Fernandes ने उससे पूछा। तो बेटे आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी, आगे का चैप्टर हम नेक्स्ट वीडियो में कराएंगे। I hope you will, you have understand या you got it better. Bye बेटे, हैव ए नाइस डे।